हेलो एवरीवन, चलिए Ranking में कुछ और क्वेश्चन करके देखते हैं। कुछ अलग टाइप से क्वेश्चन मेरे पास है, कुछ आठ नौ क्वेश्चन है, उसको इस पार्ट में हम लोग करके देखेंगे। तो चलिए क्वेश्चन ध्यान से पढ़ेंगे और सुनेंगे। देखेंगे P Q R S T पांच मित्र हैं, टी एस से छोटा है तथा पी से लंबा है, आर एस से लंबा है, क्यू एस से थोड़ा छोटा है, वह टी से थोड़ा लंबा है। सबसे छोटा वह सबसे लंबा क्रमशः कौन है आपको बताना है। तो ऐसे भी जो प्रश्न है ये भी Ranking के ही प्रश्न है। कभी-कभी ऐसे प्रश्न आपको तल जो जमाते हैं, कोई पांच मंजिल छह मंजिल में है करके, और थोड़े ज्यादा पेचीदे रहते हैं, उसमें मिलेंगे उसमें, और उसमें एक बार जमाने के बाद दो, दो तीन क्वेश्चन आप बनाएंगे। लेकिन इस टाइप वाला क्वेश्चन में एक ही टाइप से प्रश्न रहेगा और उसको थोड़ा सा मेहनत के बाद आप जमा लेंगे और एक ही प्रश्न सॉल्व होगा, और ये आपका Ranking में आता है। ठीक है, तो चलिए यहाँ पे क्या दिया हुआ है उसके हिसाब से हम लोग जमाना शुरू करते हैं। पी टी जो है, T T for toy, T S से छोटा है। जो टी जो है एस से छोटा है बोलेगा तो टी को ऐसे रखिए और एस को ऊपर रखिए, जो बड़ा रहेगा ऊपर रहेगा और जो छोटा रहेगा वो नीचे रहेगा। टी एस से छोटा है, कहां पे आएगा वो देखेंगे अभी। ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं। अब टी की ही बात कर रहा है तथा पी से लंबा है, टी एस से छोटा है और पी से क्या है, लंबा है, मतलब पी जो है नीचे आएगा। अब टी क्या हो गया, लंबा हो गया। ठीक है, हम लोग ऐसा इसका सीक्वेंस रखे हुए हैं कि इस तरीके से ये बढ़ा हुआ है। आर जो है एस से लंबा है, आर एस से लंबा है तो आर ऊपर में आएगा, एस से लंबा हो गया वो। इसके बाद क्यू एस से थोड़ा छोटा वो टी से थोड़ा लंबा है। क्वेश्चन को ध्यान से आप पढ़ते चले जाएंगे, यहां जमाते चले जाएंगे। क्या क्वेश्चन बोल रहा है, स्टेटमेंट बोल रहा है क्यू एस से थोड़ा छोटा, एस से थोड़ा छोटा और टी से थोड़ा लंबा, मतलब यहां पे क्यू आएगा, यहां पे क्या आएगा, क्यू आएगा। इस प्रकार हमारा राइट अरेंजमेंट आर लिखने की जरूरत दोबारा जरूरत नहीं है, लेकिन फिर भी मैं इसको लिख रहा हूं, आप एग्जाम में इसको डायरेक्टली ऐसा कर सकते हैं, अरेंजमेंट ऐसा हो जाएगा। ठीक है, अब क्वेश्चन क्या बोलता है, सबसे छोटा व सबसे लंबा क्रमशः कौन कौन होंगे। सबसे छोटा कौन सा दिखाई दे रहा है यहाँ पे, पी, और सबसे लंबा कौन दिखाई दे रहा है, आर। तो हमारा आंसर हो जाएगा पी एंड आर. ध्यान देना है, इसी सीक्वेंस में लेना है, P and R, R and P बोल देंगे तो वो हो जाएगा गलत, तो पी एंड आर। ये पहला क्वेश्चन था। चलिए दूसरा क्वेश्चन देखते हैं, इसमें क्या दिया हुआ है। ए बी से लंबा है परंतु सी जितना लंबा नहीं है। ए जो है बी से लंबा दिख रहा है क्या, ए बी से लंबा है परंतु सी जितना लंबा नहीं है, मतलब सी इससे लंबा है।
ठीक है, डी जो है ई से लंबा है। अभी डी ई के बारे में यहाँ पे तो कुछ है ही नहीं तो मैं लिख नहीं सकता, अलग से लिख सकता हूं। डी ई से लंबा है ना, मैं यहाँ पर डी लिख लेता हूं और ये ई लिख लेता हूं, ऐसा आएगा ये डी जो है ई से लंबा है, ठीक, परंतु बी जितना लंबा नहीं है। अब बोल दिया डी ई से लंबा है परंतु बी जितना लंबा नहीं है, मतलब बी के नीचे क्या आ जाएगा, डी। बी जितना लंबा नहीं, डी ई से तो लंबा हो गया लेकिन बी जितना लंबा नहीं है। ठीक है, अब क्वेश्चन को आप लोग और पढ़ सकते हैं, स्टेटमेंट को और चेक कर सकते हैं, ये बिल्कुल सही आपको मिलेगा। सी ए बी डी ई ये जम गया। क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, इनमें सबसे लंबा कौन है, सबसे लंबा कौन है, ये जो है दिखाई दे रहा है, ये हमारा आंसर हो जाएगा। देखो इसमें गलती क्या होता है, देखो ऑप्शन हमारा आंसर क्या है सी, तो ध्यान देंगे ऑप्शन में क्या दिखाई दे रहा होगा आपको, ए दिखाई दे रहा होगा एक, ए जो दिखाई दे रहा होगा वो है सी लिखा है और सी ऑप्शन सी दिखाई दे रहा है ई। तो हमारे माइंड में क्या चल रहा है कि हमारा आंसर सी आया है, चल रहा है माइंड में। तो कभी कभी क्या लगता है, कई लोग इसको टिक लगा देते हैं, कई लोग इसको टिक लगा देंगे, हमारे माइंड में चल रहा है ना सी, लेकिन ये ऑप्शन सी है, इसके अंतर्गत आंसर क्या है, ई है, इसलिए ये हो जाता है गलत। होता है ऐसा, टिक लगाते समय ऐसी गलती होती है। ठीक है, हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, जिसके अंतर्गत लिखा हुआ है सी, ये होगा आंसर। ठीक है, तो ऐसे ही ध्यान रखना है कि कहां हम लोग गलती कर देते हैं एग्जाम में। चलिए और ऐसे क्वेश्चन बना के देखते हैं। क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना है, वीडियो पॉज करके बनाने का प्रयास करना है, नहीं बनेगा तो वीडियो रिज्यूम करके उसका सॉल्यूशन देख लेना है। चलते हैं। पांच व्यक्ति दौड़ रहे हैं, ऐसे ही लेंगे उसको, ऐसे नहीं लेंगे, दौड़ रहे हैं तो ऐसे ही लेंगे हम लोग, जैसे एक डायरेक्शन में चल रहे हैं वैसे डायरेक्शन में चलेंगे। पांच व्यक्ति दौड़ रहे हैं, ठीक, डी ए से आगे है, ये देखो यहां पे मैं एक लाइन खींच लेता हूं, डी ए से आगे है, देखो ये ऊपर हो गया, ए से आगे है, ठीक। ई बी का पीछा कर रहा है, ई जो है बी का पीछा कर रहा है, तो ऐसा लिख सकते हैं कि हम लोग, चलो मैं इधर लिख के रखता हूं, ई बी का पीछा कर रहा है मतलब ऐसे आएगा, बी पहले जा रहा है और ई बाद में आएगा, ई बी का पीछा कर रहा है, कहां पे आएगा देखेंगे अभी, पीछा कर रहा है। सी ए और बी के बीच में था, अब देखो ए यहां है, बी यहां है, सी को बीच में लाना है, सी जो है ए और बी के बीच में था, तो जाहिर सी बात है इन सबको मैं नीचे लेके आऊंगा, ये बी और ई, और यहां पे मैं जब सी को बैठाऊंगा तो सी ए और बी के बीच में आ जाएगा और इस प्रकार से ऐसा ये जम जाएगा। ठीक है, डी ए से आगे है, देखो डी ए से आगे है यहां पे, ई बी का पीछा कर रहा है, ई जो है बी का पीछा कर रहा है, हाँ, सी ए और बी के बीच में था, बताइए उस कतार के बीच में कौन था, मध्य में, यही है, यही हमारा आंसर हो जाएगा, सी जो है बीच में है।
क्लियर है? ऐसा ही इसको बनाना है। ऐसे वाले प्रश्न अभी और भी हैं, उसको करके देखते हैं। ऐसे वाले प्रश्न बहुत ईजी रहते हैं, थोड़ा सा मेहनत और आंसर हमारे सामने होता है। तो अभी और क्वेश्चंस करके देखते हैं। ए, बी, सी, डी और ई में से प्रत्येक अलग अलग अंक प्राप्त करता है। बी केवल ई से कम अंक प्राप्त करता है तथा ए केवल सी से अधिक अंक प्राप्त करता है। उनमें सबसे अधिक अंक कौन प्राप्त करता है आपको बताना है। देखो, बी केवल ई से कम अंक प्राप्त करता है, बी केवल ई से कम अंक प्राप्त करता है, मतलब ई जो है ऊपर में आएगा, ई का सबसे ज्यादा अंक है और बी जो है केवल ई से कम अंक प्राप्त करता है, मतलब सारे इसके नीचे आएंगे। शब्द को पकड़ना है आपको, ठीक है। बी केवल ई से कम अंक प्राप्त, मतलब ई के ऊपर में और कोई नहीं है और बी के ऊपर में केवल ई है, ठीक है। ए केवल सी से अधिक अंक प्राप्त करता है, ए जो है केवल सी से अधिक अंक प्राप्त करता है, मतलब ए के नीचे में सिर्फ सी है और इधर कोई नहीं है, केवल केवल बोल दिया है वो। तो हमारे पास बच कौन गया? ए हो गया, बी हो गया, सी हो गया, डी बच गया, डी यहां पे आ जाएगा, डी बीच में आ जाएगा, ठीक है। उनमें सबसे अधिक अंक कौन प्राप्त करता है? तो सबसे अधिक अंक ये जो है प्राप्त करता है, ये हमारा आंसर हो जाएगा, सबसे अधिक अंक ई प्राप्त करता है। उम्मीद है आपको ये जो क्वेश्चंस है वो समझ में आ रहे होंगे और आपसे भी ऐसे बनने लगे होंगे। ऐसे क्वेश्चन इजी होते हैं, बहुत लोग इजीली बना लेते हैं। चले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, उसको भी लेकर चलते हैं। पांच पक्षी हैं, कौवा, कबूतर, छोटा कबूतर, बड़ा कौवा और गरुड़। एक पेड़ की शाखा में, शाखा से एक के बाद एक उड़ते हैं। बड़ा कौवा कौवा के बाद उड़ा। देखो मैं लिख लेता हूं, क्या बड़ा कौवा लिख लूं? ये देखो हिंदी वाले और इंग्लिश वाले थोड़ा देख लेंगे, लॉजिक चेंज नहीं होता है चाहे कोई सा भी लैंग्वेज हो। बड़ा कौवा किसके बाद उड़ा बोल रहा है? कौवे के बाद उड़ा, मतलब कौवा जो है पहले उड़ा। यहां कौवा को रख लेते हैं, ठीक है, कौवे के बाद उड़ा, बड़ा कौवा कौवे के बाद उड़ा, ठीक। उसके बाद मगर गरुड़ से आगे है। ध्यान देंगे यहां मगर शब्द लिखा हुआ है, यहां पे जो मगर है वो क्रोकोडाइल वाला मगर नहीं है, ठीक है, वो लेकिन वाला मगर है। क्वेश्चन सॉल्व करते समय हम लोग क्वेश्चन पढ़ते पढ़ते इसमें कंफ्यूज हो जाएंगे, लेकिन यहां पे तो पक्षी की बात कर रहा है, मगर पक्षी नहीं है। वो जबरदस्ती ऐसे शब्दों को यूज किया हुआ है जिससे कंफ्यूज हम होने लगे, लेकिन हम हो नहीं रहे हैं। बड़ा कौवा कौवे के बाद उड़ा, मगर गरुड़ से आगे है। बड़ा कौवा इसके बाद तो है लेकिन गरुड़ से फिर भी आगे है बोल रहा था, मतलब गरुड़ इसके नीचे आएगा, इससे आगे है, गरुड़ से आगे है तो गरुड़।
ठीक है, समझना इस चीज को। कबूतर कौवा और बड़ा कौवा के बीच में है। कबूतर जो है कौवा और बड़ा कौवा के बीच में, देखो यहां कबूतर लिख लेते हैं, ये कबूतर कौवा और बड़ा कौवा के बीच में है, ठीक। उसके बाद छोटा कबूतर कौवा के आगे है, तो सबसे ऊपर क्या आ गया, छोटा कबूतर आ गया। देखेंगे इस चीज को, इसमें जैसे जैसे पक्षी को यूज किया है उसमें कोई बड़ी बात नहीं है, कंफ्यूज करने के लिए ऐसा देता है। ये हो गया हमारा सीक्वेंस। क्वेश्चन क्या पूछा है, सबसे पीछे कौन सा पक्षी है, तो साफ साफ यहाँ पे दिखाई दे रहा है, ये हमारा आंसर हो जाएगा। जमाना बस सही है, एक बार आप जमा लिए आंसर आपके हाथ में आ जाएगा। ठीक है, चलिए और क्वेश्चन लेके चलते हैं। ये भी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, सुनेंगे। पांच डिब्बे हैं, बॉक्सेस हैं, जिस पर एक दो तीन चार पांच अंकित हैं, वे अलग अलग वजन के हैं। डिब्बा एक डिब्बा पांच से भारी है। क्वेश्चन ध्यान से यहां पढ़ लेंगे, मैं गूगल ट्रांसलेट से ट्रांसलेट किया रहता हूं, हो सकता है कुछ मिसमैच हो जाए। क्वेश्चन मूलतः ज्यादातर हिंदी में रहता है, हिंदी से मैं इंग्लिश में ट्रांसलेट करता हूं, तो आप लोग उस, यदि विरोधाभास होता है तो हिंदी वाला प्रेफर करेंगे, और ज्यादा नहीं तो कमेंट में पूछ लेंगे। डिब्बा एक डिब्बा पांच से भारी है। चलिए यहां पे ले ले क्या, हम्म चलिए, डिब्बा एक डिब्बा पांच से भारी है, तो डिब्बा पांच को मैं नीचे रख लेता हूं, ठीक। लेकिन डिब्बा तीन से हल्का है, जो डिब्बा एक है डिब्बा पांच से भारी हो गया और डिब्बा तीन से हल्का हो गया, ऐसे क्रम में है हल्का और भारी के, ठीक है। डिब्बा चार डिब्बा तीन से भारी है, डिब्बा चार यहां पे ले लें क्या, ये डिब्बा चार हो गया जो डिब्बा तीन से भारी है, लेकिन डिब्बा दो से हल्का है। डिब्बा दो से हल्का है मतलब दो इसके ऊपर आ जाएगा, चार जो है तीन से भारी हो गया और दो से हल्का हो गया, तो हमारा सीक्वेंस इस प्रकार से जम गया क्या, ये देखो ऐसा ये जम गया, ऐसा ये जम गया। फिर से पढ़ते हैं, देखिए डिब्बा एक डिब्बा पांच से भारी यहाँ है, लेकिन डिब्बा तीन से हल्का है, ठीक। डिब्बा चार डिब्बा तीन से भारी है, हाँ भारी है, लेकिन डिब्बा दो से हल्का है, ठीक। तो क्रमशः सबसे भारी और सबसे हल्का डिब्बा, सबसे भारी दो है तो दो, और सबसे हल्का कौन सा है यहाँ पे, तो पांच है, दो और पांच। ऐसे ही आंसर जो भी ऑप्शन में दिखाई देगा वही हमारा। देखो यहाँ पे क्या दिख रहा है, ऑप्शन डी दिखाई दे रहा है, डिब्बा दो और डिब्बा पांच है ना, बॉक्स टू एंड बॉक्स फाइव, ऐसा ये आंसर आ जाएगा। आसानी से ये बन गया, आप भी बना सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है, ध्यान से सुनेंगे। सुरेश अनिल से लंबा है, लेकिन उतना लंबा नहीं है जितना कि राजू है। अनिल जयेश से लंबा है, करुणा सुरेश से लंबी है, लेकिन राजू से छोटी है। इसमें सबसे लंबा कौन सा है? चलिए एक एक करके सेंटेंस को पढ़ते जाते हैं, उसको जमाते जाते हैं।
सुरेश अनिल से लंबा है। सुरेश, तो ये सुरेश ठीक किससे लंबा है? ये अनिल से लंबा है, तो ये अनिल नीचे में आ गया, अनिल से लंबा है, हो तो गया, लेकिन उतना लंबा नहीं है जितना कि राजू है, मतलब राजू इससे भी लंबा है। ना दिख रहा है क्या ये? ठीक है, इसको हम लोग जा कर लेते हैं। राजू। अनिल जयेश से लंबा है, अनिल जो है जयेश से लंबा है, मतलब जयेश जो है नीचे आ जाएगा, जयेश से लंबा है, ठीक है। करुणा सुरेश से लंबी है, करुणा सुरेश से लंबी है, ठीक है, ऊपर तो राजू बैठा है लेकिन राजू से छोटी है, बता दिया, यानी कि बीच में यहां पे कौन आ जाएगा, कौन आ जाएगी? ये करुणा आ जाएगी। कौन आ जाएगी? करुणा। इनमें सबसे लंबा कौन है? सबसे लंबा राजू है। ये हमारा आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा हमारा आंसर? ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। गोपाल मोहन से लंबा है, हरि गिरधर से छोटा है, कृष्ण मुरली से लंबा है, गोपाल मुरली से छोटा है, मोहन गिरधर से लंबा है, तो बताओ सबसे छोटा कौन है? ऐसा पढ़ने में ऐसा लगता है इसको बनाएंगे कैसे कैसे। चलो छोटो क्वेश्चन को आगे बढ़ो, लेकिन देखो हम लोग एक एक करके प्लॉट करते जाएंगे, क्वेश्चन इजीली बन जाएगा। चलिए, गोपाल मोहन से लंबा है, ये रखिए गोपाल किससे लंबा है बोल रहा है ये, मोहन से लंबा है बोल रहा है, तो ये रखिए मोहन, हो गया, गोपाल मोहन से लंबा हो गया। उसके बाद हरि गिरधर से छोटा है। अभी हरि और गिरधर से यहां पे कोई रिलेशन नहीं दिख रहा है, ठीक है। हरि यहां मैं लिख लेता हूं किससे छोटा है, गिरधर से छोटा है, तो ये ऐसा आएगा, देखेंगे जमा के कहां पे ये जमेगा, ऐसा आएगा ये, हरि गिरधर से छोटा है, ठीक, देखेंगे आगे। तो देख लेते हैं गिरधर शब्द और कहां पे इस्तेमाल हुआ है। आ, देखो ये और मोहन गिरधर से लंबा है, मोहन जो है गिरधर से लंबा है, तो यहां पे जमा लेते हैं, इसको ऊपर कर लेते हैं मोहन, और मोहन में पहले से यूज किया हूं, मतलब कि यहां पे आ जाएगा गिरधर और यहां पे आ जाएगा हरि, ठीक, ऐसा आ जाएगा, क्योंकि दो जहां गिरधर गिरधर है, मोहन मोहन है, तब तो मिलेगा ये, वैसा मिला लेंगे सब सेंटेंस। एक सेंटेंस और बच गया यहाँ पे, गोपाल मुरली से छोटा है, गोपाल जो है मुरली से छोटा है, मतलब मुरली यहां पे आ जाएगा। सेंटेंस को आगे पीछे वो दिया हुआ है, कोई दिक्कत नहीं है, हम लोग मैच करते हुए पढ़ लेंगे। अब देखते हैं और किसी के बारे में यहाँ पे दिया, और एक दिया हुआ है, कृष्ण मुरली से लंबा है, कृष्ण जो है मुरली से लंबा है। देखो सब दिया हुआ है, जमाते चले जाना है बस।
बस ये नहीं है कि इसमें जो है सीक्वेंस में दिया हुआ है, एक के बाद एक सेंटेंस यूज होगा, ऐसा नहीं है। पहला सेंटेंस यूज होगा, उसके बाद हो सकता है तीसरा हो सकता है, चौथा हो, ऐसा कुछ भी हो सकता है। हमको जो काम का सेंटेंस है उसको पहले यूज कर लेना है, कोई दिक्कत नहीं, क्वेश्चन हमको बनना चाहिए। तो बताओ सबसे छोटा कौन है? सबसे छोटा हरी है यहाँ पे, ये हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए इस वीडियो का, इस पार्ट का एक लास्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, थोड़ा अलग है इन सबसे। ये एक पंक्ति में सोहन का ऊपर से तेरहवां स्थान है, जबकि अर्जुन का अंत से अठारहवां स्थान है। सोहन और अर्जुन के बीच में कैलाश है। यदि सोहन अर्जुन से पहले है तथा पंक्ति में कुल 48 विद्यार्थी हैं, तो सोहन और कैलाश के बीच में कितने विद्यार्थी? देखो इसमें इतना सारा डेटा दिया रहता है, क्वेश्चन पढ़ते हैं तो ऐसा लगता है इतना सारा दिया है, कैसे बनेगा ये करके, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। चलिए देखते हैं, ये ऊपर से ले लेते हैं। सोहन का स्थान कितना है? तेरहवां है, ये लिख लिया मैं सोहन, ठीक। उसके बाद जबकि अर्जुन का अंत से अठारहवां स्थान है, इसको ऐसा कर लेते हैं क्या, ये 18 नंबर हो गया, ये हो गया अर्जुन, ठीक, अठारहवां स्थान है। सोहन और अर्जुन के बीच में कैलाश है, यहाँ पे मतलब कहीं पे कौन आएगा? कैलाश आएगा। यहाँ पे कौन आएगा? बीच में कैलाश आएगा, जैसा क्वेश्चन में दिया है, सोहन और अर्जुन के बीच में कैलाश है, ये देखो कैलाश, ठीक है। यदि सोहन अर्जुन से पहले है तो दिखाई दे रहा है सोहन अर्जुन से पहले है, तथा पंक्ति में कुल 48 विद्यार्थी हैं, मतलब यहां से यहां तक कितने लोग हैं? यहां पे 48 लोग हैं। तो सोहन और कैलाश के बीच में कितने विद्यार्थी हैं? सोहन और कैलाश के बीच में मतलब यहाँ पे कितने लोग हैं वो हमको बताना है। सोहन और कैलाश के बीच में, सोहन और कैलाश को छोड़ देना है, कितने लोग हैं वो हमको बताना है। तो चलिए देखते हैं इसको। यह 48 तो टोटल है, जिसमें से 13 तक तो सोहन आता है और 18 तक तो कौन आता है? अर्जुन आता है। यहां से कितना बच जाएगा? हम्म, ये कितना हो जाएगा? 35 हो जाएगा, फिर उसमें 18 के 7, 17 लोग हैं जो यहाँ पे बीच में आएंगे, सोहन और अर्जुन के बीच में आएंगे। कितने लोग? 17 लोग। एक तो ये हो गया कैलाश है, एक घटा दिए तो 16 हो गया, तो इधर 8 बच गए, इधर 8 बच गए, और ये बीच में एक, ये हो जाएगा 17। कैलाश बीच में एक बैठा हुआ है, इधर 8 हो जाएंगे, इधर 8 हो जाएंगे, क्योंकि ये बीच में बोल रहे हैं। 8 8 16 और 1 17, सेटिस्फाई हो गया। क्वेश्चन में पूछा हुआ है कि सोहन और कैलाश के बीच में क्या है? सोहन और कैलाश के बीच में 8 लोग हैं, ये हमारा आंसर हो जाएगा। सोहन और कैलाश के बीच में 8 लोग हैं, वही हमारा आंसर हो जाएगा। तो ऐसे ही इसको बनाना है। ये Ranking का लास्ट पार्ट था। और भी क्वेश्चन आ सकते हैं अलग अलग एग्जाम में, धीरे धीरे समय के साथ क्वेश्चन बदलते रहते हैं। आप कमेंट में ऐसे क्वेश्चन बता सकते हैं जो आपको, अ, नहीं बन रहा है, लेकिन ये सब जो तीनों वीडियोस हैं उसको देखने के बाद सारे क्वेश्चन बनने लगेंगे और जो नहीं बन रहा है वो भी आप थोड़े प्रयास से बना सकते हैं, क्योंकि सारे तरीके आपको अब पता चल गए हैं। तो Reasoning में हम लोग ऐसे कुछ कुछ टॉपिक्स लेके बीच बीच में चलते रहेंगे। आप मेरे साथ बने रहेंगे तो आपको ऐसे ही वैल्यूएबल वीडियोस मिलते रहेंगे जिसका एक एक मिनट इंपॉर्टेंट रहेगा। मैं देवेश आप लोग के लिए ऐसे ही लेसन्स लेके आते रहूंगा। आप मेरे साथ बने रहिए, वीडियोस देखते रहिए, शेयर करते रहिए। Thank you.